वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। जी तो आज हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम सीरीज़ का लेक्चर नंबर 26 है। लेक्चर नंबर 26 में हम लोग आज के लेक्चर में पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ threads के बारे में कि threads कितने तरह के होते हैं हमारे पास। तो जी threads हमारे पास होते हैं दो तरह के, एक होते हैं हमारे पास यूज़र लेवल थ्रेड और एक होते हैं हमारे पास कर्नल लेवल थ्रेड। हम दोनों के बारे में देखेंगे कि यूज़र लेवल थ्रेड कौन से होते हैं, कर्नल लेवल कौन से होते हैं, यूज़र लेवल के कौन से एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस हैं और कर्नल लेवल के कौन से एडवांटेजेस प्लस डिसएडवांटेजेस हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं यूज़र लेवल threads की। तो यूज़र लेवल threads में हमारे पास क्या होता है? यूज़र लेवल threads में हमारे पास यूज़र लेवल की कुछ लाइब्रेरीज होती हैं। इसमें हमारे पास यूज़र लेवल कुछ लाइब्रेरीज होती हैं, ठीक है। And the thread switching does not need to call operating system. और इसमें देखें, मैंने कल भी बात किया था कि threads जो हैं वो आपस में अपना code section plus data section जो होता है, लाइक अगर ये threads का कोई कोड सेक्शन है, ये डाटा सेक्शन है, ठीक है, और यहाँ पर भी एक थ्रेड वर्क कर रहा है, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी और नेक्स्ट भी। तो जब एक थ्रेड ने एक थ्रेड ने दूसरे थ्रेड पे स्विच करना है, एक थ्रेड को दूसरे थ्रेड पे जाना पड़ेगा, तो इसके लिए उसको ऑपरेटिंग सिस्टम कॉल की यानी कि ओएस की कॉल्स की यानी कि सिस्टम कॉल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। और इसके अलावा ये है कि it does not cause interrupt to kernel level, और इसमें कर्नल लेवल को भी इंटरप्ट नहीं करेगा ये। और इसके अलावा ये बहुत ज़्यादा फास्ट होते हैं। It manages the threads as a single thread processes, ठीक हो गया। So these are the user level threads की यूज़र लेवल threads में हम लोग कहते हैं कि यूज़र लेवल के कुछ स्पेसिफिक टास्क को परफॉर्म करने के लिए हम लोग यूज़र की साइड पे कुछ threads क्रिएट कर देते हैं जो कि यूज़र के छोटे बहुत छोटे मोटे ऑपरेशंस को परफॉर्म करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। और इसमें जो स्विचिंग है उसमें ओएस की कॉल्स को इन्वॉल्व नहीं करता और ये बहुत ही ज़्यादा फास्ट होते हैं। तो आगे यूज़र लेवल थ्रेड के एडवांटेजेस की बात कर लेते हैं कि यूज़र लेवल threads के एडवांटेजेस कौन कौन से हैं हमारे पास। तो यहाँ पर मैंने यूज़र लेवल threads के कुछ एडवांटेजेस प्लस डिसएडवांटेजेस लिख दिए हैं, अब उनके बारे में हम लोग देख लेते हैं। यूज़र लेवल threads के अगर एडवांटेजेस की बात करें तो ये बहुत ज़्यादा फास्ट होते हैं, एफिशिएंट होते हैं और ये एक ऐसे सिस्टम में भी चल सकते हैं जो कि threads को सपोर्ट नहीं करता, ये उस सिस्टम में भी चल सकते हैं। So these are some advantages of user level threads. Disadvantages की बात करें तो हम लोग ये कहते हैं कि <clears throat> इसमें लेक ऑफ कनेक्शन होता है, किसके साथ, इसका ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ लेक ऑफ कनेक्शन होता है और इसमें मल्टी प्रोसेसिंग हमारे पास नहीं मिलती हमें यूज़र लेवल threads में। So these are some advantages of user level threads. अब हम लोग मूव करते हैं अपने कर्नल लेवल थ्रेड की तरफ, कर्नल लेवल threads क्या होते हैं। अब कर्नल लेवल threads के बारे में बात कर लेते हैं। तो कर्नल लेवल threads में हमारे पास कर्नल लेवल पे कुछ threads हैं जो कि कुछ स्पेसिफिक टास्क को परफॉर्म करने के लिए इस्तेमाल होते हैं और supported within the thread of operating system. और आजकल हमारे पास मॉडर्न जितने भी ऑपरेटिंग सिस्टम आ रहे हैं वो सारे के सारे कर्नल लेवल थ्रेड पे बेस्ड करते हैं। मॉडर्न सिस्टम जितना भी है वो सारा कर्नल लेवल थ्रेड पे बेस करता है। प्लस इसमें हम लोग जो सिस्टम कॉल्स हैं हमारी वो इन्वॉल्व हो जाती हैं, क्योंकि इसमें जब हम लोग स्विचिंग करते हैं तो हमारी सिस्टम कॉल्स इन्वॉल्व होती हैं, ठीक है। तो कर्नल लेवल threads के बारे में यही था कि कर्नल लेवल threads जो हैं वो बहुत, इसमें ज़ाहिर है काम जो है वो कर्नल लेवल पे हो रहा है, थोड़ा कॉम्प्लेक्स काम हो रहा है, तो ये उतने फास्ट नहीं होते।
लेकिन they are very efficient. They allow to the they allow the kernel to perform multiple task at the same time. Kernel level threads का मकसद यही होता है कि अगर देखें चार पांच हमारे पास threads बन गए कर्नल लेवल पे, तो ये क्या करते हैं, आप कर्नल को अलाउ करते हैं कि वो मल्टीपल टास्क परफॉर्म कर सके एक ही वक्त में, तो ये उसको मल्टी प्रोसेसिंग की फैसिलिटी जो है वो प्रोवाइड करते हैं। अब कर्नल लेवल थ्रेड के एडवांटेजेस प्लस डिसएडवांटेजेस को हम लोग एक नज़र देख लेते हैं। तो हम लोग बात कर रहे थे कर्नल लेवल threads के बारे में, तो कर्नल लेवल threads के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस आपको स्क्रीन पे शो हो रहे होंगे, उनके बारे में बात कर लेते हैं। कर्नल लेवल threads के बारे में ये है कि ये हमें फुल नॉलेज प्रोवाइड करता है तमाम threads के बारे में, ये इसका एडवांटेज है। प्लस हमें ये एक बहुत ही अच्छी एप्लीकेशंस में ये अप्रोच बहुत अच्छी होती है कि कर्नल लेवल threads का यूज़ किया जाए। अगर इसके डिसएडवांटेजेस की हम लोग बात कर लें तो ये है कि ये स्लो होते हैं, इनएफिशिएंट हैं, प्लस इसमें हमारे पास टी सी बी इन्वॉल्व हो जाता है, यानी कि यानी कि इसमें हमारे पास टी सी बी होता है, thread control block. Thread control block के बारे में जैसे हमारे पास पी सी बी था कि प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक, जिसमें प्रोसेस से related each and every information थी, चाहे वो प्रोसेस का नंबर था, चाहे वो प्रोसेस के रजिस्टर्स के से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन थी। तो इसी तरह टी सी टी सी बी इसमें इन्वॉल्व होता है, यानी कि thread control block. So this are the some disadvantages of kernel level threads. So in this short video, I'll tell you how you what are the advantages and disadvantages of kernel level threads and user level threads. I hope कि आपको kernel level threads plus user level threads की जो जो कंसेप्ट है वो समझ आ गया होगा। अगर फिर भी आपकी तरफ से कोई क्यूरी है तो आप मुझे ज़रूर इंस्टाग्राम पे डीएम करके बताएं। I try my best कि मैं आपको उसी टाइम रिस्पॉन्स कर सकूँ। मिलेंगे एक नए लेक्चर में एक नई वीडियो के साथ, कुछ नया सीखेंगे। तब तक के लिए खुश रहें, अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।